Hello and welcome class 6 to your history class. So students, from this lecture we are going to start chapter 4 of your history, that is what books and burials tell us. Okay? तो आज हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे जिसका नाम है what books and burial tell us. तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम ये चैप्टर, ठीक है। तो स्टूडेंट्स, इंट्रोडक्शन में ही आपको चैप्टर में पता चल रहा है कि what books and burials tell us. तो आप सबसे पहले जो है हेडिंग समझिए, ठीक है। तो हम आज इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि बुक्स और बरियल्स। बुक्स तो आपको पता है, बुक्स जो भी होती हैं, बहुत सारी बुक्स होती हैं, आ, सिर्फ आपके एक सिलेबस में जो बुक्स हैं वही बुक्स नहीं होती हैं, और बहुत सारी बुक्स हैं जो हमें बहुत सारा नॉलेज प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। और बरियल्स, बरियल्स मीन्स जो दफनाया जाता है, ठीक है, दफनाए जाते हैं, बहुत सारे लोग जो हैं मर जाते हैं, उनको दफनाया जाता है, बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो दफनाई जाती हैं, ठीक है, तो वो उनको बोलते हैं बरियल्स। तो इस चैप्टर में हम यही पढ़ेंगे कि जितनी भी बुक्स हैं हिस्ट्री की, जितनी भी बुक्स हैं, मतलब ऐसा नहीं कि हिस्ट्री सब्जेक्ट की बुक्स हैं, जो पुरानी बुक्स किसी ने लिखी थी या लिखी गई थी, उन बुक्स के बारे में हम पढ़ेंगे कि वो बुक्स हमें क्या बताती हैं, ठीक है, उनके, उनसे हमें क्या नॉलेज मिलता है, और बरियल्स जो हैं उनसे हमें क्या नॉलेज मिलता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो है मैं आपको बता देती हूँ कि यहाँ ये जो है ना बुक्स, बुक्स से आपको किस चीज़ की नॉलेज मिलेगी, नॉर्दर्न इंडिया की नॉलेज मिलेगी, और बरियल से आपको किसकी मिलेगी, आपके साउथ पार्ट की नॉलेज मिलेगी, ठीक है। तो ये आपने याद रखना है, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे ही, ठीक है। तो अब जो, जो बरियल्स हैं वो हमें क्या बताते हैं, समथिंग अबाउट इंडस वैली, ठीक है, हमने इंडस वैली के बारे में पढ़ा, ठीक है। तो बरियल्स की वजह से हमें पता चला कि इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, ठीक है, आपने प्रीवियस चैप्टर्स में पढ़ा हुआ है ये सब, ठीक है। तो वही बात मैं आपको बता रही हूँ कि बुक्स जो हैं वो हमें नॉर्दर्न इंडिया के बारे में बताएंगी। क्यों बताएंगी, अब देखो नॉर्दर्न इंडिया में जो है ज़्यादातर नॉर्दर्न इंडिया में जो भी हिस्ट्री इवॉल्व हुई वो अलग थी, और जो साउथ इंडिया में हिस्ट्री इवॉल्व हुई है वो अलग-अलग है, ठीक है। तो इन दोनों को ही जोड़ के हम आगे पढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो अभी हम जो है स्टार्टिंग में आपकी बुक में ही दिया गया है स्टोरी ऑफ मैरी। तो मैरी कौन है? मैरी एक लड़की है, आपकी तरह स्टूडेंट है, ठीक है। तो अब जैसे आपको लाइब्रेरी में लेके जाया जाता है वैसे ही मैरी को भी लाइब्रेरी में लेकर जाया जाता है। उसके टीचर्स उसको लाइब्रेरी में लेके जाते हैं जहाँ पे बहुत शोर होता है, फिर वैसे प्रोसेस से टीचर उसको चुप करवाती है, सब शांति से बैठते हैं, ठीक है। तो बच्चा, बच्चों को जब वो बिठाती हैं, टीचर उनको बताती है, ठीक है, कि वहाँ पर बहुत सारी बुक्स हैं। मैरी देखती है इतनी सारी बुक्स, बहुत सारी बुक्स होती हैं लाइब्रेरी में, कितनी सारी बुक्स होती हैं, ठीक है। तो वहाँ पे बहुत सारी बुक्स वो देखती है, ठीक है। तो अब टीचर बताती है कि एक शेल्फ में, जो एक शेल्फ है बुक लाइब्रेरी की, वहाँ पर सिर्फ रिलीजियस बुक्स हैं, यानी कि जो धार्मिक किताबें होती हैं वो हैं, जैसे आपकी जो है रामायण हो गई, महाभारत हो गई, गीता हो गई, या फिर जो है और भी बहुत सारी रिलीजन्स को जो है रिलेट करती हैं जो बुक्स वो हैं, ठीक है। टीचर उनको बताती है, ठीक है। तो जैसे कि हमारे वेदास हैं, ठीक है, तो जो वेदास हैं हमें हिस्ट्री के बारे में बहुत सारी चीज़ें बताते हैं। अब क्या बताते हैं, कितना बताते हैं, कैसे बताते हैं, कहाँ बताते हैं, या क्या क्या उसके लिए करना पड़ता है, वो सब जो है हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, कनेक्ट द डॉट्स। तो डॉट्स कनेक्ट करेंगे हम, उसमें क्या रहेगा, what, where, how and when. जो फर्स्ट चैप्टर था आपका वो पढ़ा आपने, फिर from hunting gathering to growing food पढ़ा, उसके बाद आपने इन the earliest cities पढ़ा, ठीक है। आपने धीरे धीरे जो है स्टेप बाय स्टेप जो है जो है एवोल्यूशन के बारे में पढ़ा कि हिस्ट्री एवोल्यू एवोल्यूशन कहाँ से हुआ, इंसान जो है कहाँ से आया, ठीक है। स्टार्टिंग में आपने ये पढ़ा, जैसे आपने पढ़ा कि टू मिलियंस ईयर्स एगो जो है ह्यूमन ट्रेट्स जो है हमें दिखने लगे, हमें पता चला कि ह्यूमंस जो हैं धरती पे आए, ठीक है। आज से टू मिलियन ईयर्स की पुरानी बात है वो। तो एवोल्यूशन स्टार्ट हुआ ह्यूमन ट्रेट्स से, ठीक है, ये हमें पता चला। उसके बाद हमने पढ़ा कि टेन थाउजेंड बीसी में जो है स्टोन एज स्टार्ट हुई, ठीक है, उसके बारे में पढ़ा, पैलियोलिथिक एज के बारे में, न्योलिथिक एज के बारे में, मेगालिथिक एज के बारे में, ठीक है, तो ये सब हमें पता चला। उसके बाद जो है हमने पढ़ा हंटिंग गैदरिंग के बारे में, ठीक है। अब देखिए, जैसे आपको पता चला कि ह्यूमन जो हैं उनका एवोल्यूशन स्टार्ट हो गया, जब इंसान धरती पे आया तो अब जो है ऐसा तो नहीं है कि वो घूमते रहेगा, तो उसको खाना भी चाहिए, ठीक है, खाने के लिए। तो जब उसको ये नहीं पता था कि खाना खुद उगाया जा सकता है, एग्रीकल्चर कर सकते हैं, तो वो क्या करता था, वो एक जगह से दूसरी जगह पे क्या करता था, घूमता था, हंटिंग गैदरिंग करता था, ठीक है, हंट करता था, जानवरों का शिकार करता था, फिर वही खाता था। उस टाइम पे कुछ नहीं था, लोग जो हैं क्या करते थे, पत्ते के कपड़े पहनते थे, ठीक है, कोई जो है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन नहीं था, ठीक है। तो इस तरह से धीरे धीरे क्या हुआ, धीरे धीरे क्या पता चला उनको कि खाना उगा सकते हैं, ठीक है। तो जब उनको ये पता चला कि क्रॉप्स ग्रो कर सकते हैं तो एग्रीकल्चर करना उन्होंने स्टार्ट किया, ठीक है। ये चैप्टर टू में आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। उसके बाद की बात आती है कि जब उनको ये पता चला कि एग्रीकल्चर कर सकते हैं तो उन्होंने एग्रीकल्चर करना स्टार्ट किया। तो इसका मतलब ये है कि उनकी लाइफ में और ज़्यादा चेंजेस आने लगी, ठीक है। तो ये पढ़ा।
उसके बाद आपने पढ़ा कि ह्यूमन साइट्स जो हैं मिली, जहाँ बुर्जाहोम के बारे में पढ़ा, मेहरगढ़ के बारे में पता पढ़ा। तो यहाँ पर in in the earliest cities, यहाँ पे आपने इस चैप्टर में अभी आपने प्रीवियस चैप्टर में ही मैंने आपको पढ़ाया था कि अर्लीस्ट सिटीज़ में जब लोग जो हैं अब उनको ये पता चला कि हंटर हंटिंग और गैदरिंग से ही कुछ नहीं होता है, ठीक है। एक सेटल्ड लाइफ जो है इस चैप्टर में हमने पढ़ा कि सेटल्ड लाइफ जीने लगे लोग, ठीक है। उनके एक प्रॉपर घर बनाए उन्होंने, एक एक जगह पर रहने लगे। अब इधर से उधर जो है नोमैड्स की तरह वो भटकते नहीं थे, ठीक है। ये सब हमने पढ़ा, ठीक है। तो मोहनजोदारो के बारे में आपको बताया था, अर्लियर सिटीज़ में मोहनजोदारो की बात बहुत बार हुई सिटीज़ में, ठीक है। तो इस चैप्टर में आपने ये सब पढ़ा। उसके बाद मैंने जो है आपको ये चीज़ बताई है कि बीसी जो है क्या होता है, बिफोर कॉमन एरा, मतलब जीसस क्राइस्ट से पहले वाला टाइम जो है वो बीसी में आता है, या एडी जिसको हम बोलते हैं एनो डोमिनी, ठीक है। तो उसके बाद इंडस वैली जो जैसे 1600 बीसी के बाद की बात जो है हम पढ़ेंगे, उसके बाद जो हमें किताबें मिली उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यही आपको स्टार्टिंग से ही मैं बता रही हूँ कि बुक्स जो हैं नॉर्थ में जो है ज़्यादातर जो है हिस्ट्री अलग इवॉल्व हो रही थी और साउथ में अलग हिस्ट्री इवॉल्व हो रही थी, ठीक है। तो इसी तरह से हमारे नॉर्थ में ज़्यादातर क्या था, वैदिक सोसाइटी थी, ठीक है, वैदिक सोसाइटी थी। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि यहाँ पे जो लोग वेद लिखते थे उन्हीं की वजह से ही हमें जो है हिस्ट्री के बारे में पता चलता है, ठीक है। तो हिस्ट्री में क्या लोग थे, किस तरह के लोग थे, ठीक है, तो क्या मानते थे, हमें उन जैसे हम बोलते हैं ना इस वेद में ये लिखा है, ऐसा है, तो वो चीज़ें जो हैं वो हम क्या करते हैं, रेफरेंस लेकर चलते हैं। तो वैसे ही उन्हीं रेफरेंसेस से आगे हमारी लाइफ आज भी चल रही है, ठीक है। तो वो जो थी वैदिक सोसाइटी के बारे में हम जो है नॉर्थ में जो वैदिक सोसाइटी थी उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। Basically this chapter is a very interesting chapter and this lecture is about introduction about the chapter. मैं इसमें मैं आपको थीम समझा रही हूँ कि हम क्या क्या इसमें पढ़ने वाले हैं, ठीक है। सिर्फ ओवरव्यू मैं आपको दे रही हूँ कि चैप्टर में हम आगे क्या पढ़ेंगे, क्या क्या हमारे टॉपिक्स रहेंगे, ठीक है। तो मेगालिथिक सोसाइटी थी उस टाइम पे, तो उस सोसाइटी के बारे में हम पढ़ेंगे। फिर बरियल्स की बात आती है तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि साउथ इंडिया ज़्यादातर जो है यहाँ इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद की सोसाइटी के बारे में हम डिस्कस करेंगे, मेगालिथिक सोसाइटी के बारे में, ठीक है। तो जैसे कि बरियल्स हमें किस तरह से पता चलता है कि वो ज़मीन में जो है गाड़े गई चीज़ें, उनसे भी हमें जो है हिस्ट्री पता चलती है। बहुत सारी चीज़ों के बारे में हमें पता चलता है। हिस्टोरियंस, आर्कियोलॉजिस्ट जो हैं उन्होंने सबने जो है ये चीज़ें जो हैं पढ़ी हैं कहाँ से, ये बरियल्स से। बरियल्स से जो भी हमें चीज़ें ट्रेड्स मिले हैं वहाँ से हम जो है बहुत सारी चीज़ों को जान पाए हैं, ठीक है। तो ये आपकी जो है थीम रहेगी पूरी चैप्टर में, ठीक है। तो अभी हम ये पता लगाते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या मेनली डिस्कस करेंगे। So one of the oldest books in the world ये डिस्कस करेंगे। तो समझ लो कि ये इतना सा जो है आपका, ये आपका रहेगा नॉर्थ इंडिया के बारे में, ठीक है, और उसके बाद का जो रहेगा वो रहेगा साउथ के बारे में, ठीक है। तो ये सब हम डिस्कस करेंगे। How historian study the Rigveda. Vedas की बात मैंने की तो ये पता होना चाहिए आपको कि भाई उस टाइम पे तो वेद लिख दिए गए, जो लैंग्वेज वो जानते थे उन्होंने उस लैंग्वेज में वेदास लिख दिए, लेकिन अब हिस्टोरियंस जो हैं वो कैसे ऋग्वेदा को पढ़ते हैं, किस तरह से वर्ड्स पहचानते हैं, या कौन सी लैंग्वेज किस तरह से इवॉल्व हुई, कौन सी लैंग्वेज थी, उसके बाद कैसी लैंग्वेज आई, क्या समझेंगे इसको, ठीक है। उसके बाद कैटल, हॉर्सेस एंड चैरियट्स, इनके बारे में पढ़ेंगे हम, उस टाइम पे भी होते थे, ठीक है। वर्ड्स टू डिस्क्राइब पीपल, कि लोगों को डिस्क्राइब करने के लिए कौन से वर्ड्स यूज़ करते थे, कौन से लोग कौन से वर्ड्स में डिस्क्राइब होते थे। फिर silent sentinels, the story of megaliths, तो यहाँ पर हम मेगालिथ की स्टोरी पढ़ेंगे। फिर उसके बाद finding out about social differences, तो अब ये पढ़ेंगे कि बरियल्स की वजह से, जैसे मैंने आपको बताया कि ये पूरा पार्ट जो है बरियल्स के बारे में रहेगा, तो यहाँ पे हमें पता चलेगा कि बरियल्स की वजह से हमें कैसे पता चला कि लोगों में सोशल डिफरेंसेस होते थे, अमीर गरीब कितने सोशल डिफरेंसेस होते थे, कास्ट वगैरह, इन सब के बारे में मे भी हम इसमें पढ़ें, ठीक है। Were some burial spots meant for certain families, क्या कुछ बरियल स्पॉट्स जो थे वो अलग-अलग स्पेसिफिकली हम यूज़ करते थे, या फिर a special burial at Inam Gaon, तो एक हम एक और स्पेसिफिक बरियल के बारे में पढ़ेंगे जो इनाम गांव में है, ठीक है। What skeleton studies tell us, तो जो भी हैं हड्डियाँ, स्केलेटन वगैरह जो भी हैं वो भी हमें क्या बताते हैं हिस्ट्री के बारे में, इस बारे में डिस्कस करते चलेंगे। Then last हमारा टॉपिक रहेगा ऑक्यूपेशन एट इनाम गांव। तो इनाम गांव में कौन से ऑक्यूपेशंस लोग करते थे, कैसे काम करते थे, किस तरह का उनका जो है जीवन था, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। Okay, so this is the overview of your chapter. So thank you students.